हेलो फ्रेंड्स, तो आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने मोड ऑफ न्यूट्रिशन को पढ़ा था, अ, जिसमें कि हम लोगों ने मेनली यहाँ पर सबसे पहले मोड ऑफ न्यूट्रिशन को टू वे में डिवाइड किया था, टू पार्ट्स में, अ, जिसमें कि autotrophic mode of nutrition था और जो दूसरा मोड ऑफ न्यूट्रिशन था उसमें हेट्रोट्रॉपिक mode of nutrition था। फिर हेट्रोट्रॉपिक mode of nutrition को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया था, सैप्रोट्रॉपिक, पैरासिटिक और होलोजोइक। तो आइए आज हम लोग, अ, nutrition in plants को थोड़ा विस्तार से देखते हैं। तो nutrition in plants जो है ये autotrophic mode of nutrition में आता है, क्योंकि जो प्लांट्स होते हैं वो खुद ही अपना भोजन बना लेते हैं। तो जैसे कि अदर ऑर्गेनिज्म होते हैं वैसे ही पेड़ पौधों को भी जो है भोजन की ज़रूरत होती है, ये बात आप सभी को मालूम है, ठीक है। और भोजन क्यों ज़रूरत होती है? जैसे हम सभी, अ, ह्यूमन बींग्स को या फिर, अ, जानवरों को, अ, एनर्जी चाहिए होती है ताकि वो अपना जो डेली फंक्शंस है, जो बेसिक नीड है उसकी या जो डेली एक्टिविटी है उसको वो पूरा कर सके। ठीक इसी प्रकार से पेड़ पौधों को भी जो है भोजन की ज़रूरत होती है, जिसके कारण वो अपने, अ, प्लांट्स में जो है वो अपने बॉडी पार्ट्स में वो एनर्जी बना सके और वो different types of metabolic activities को परफॉर्म कर सके। देखिए, एनिमल जो है वो एक प्लेस से दूसरे प्लेस में अपने भोजन के लिए जाते रहते हैं, वो मूव कर सकते हैं, लेकिन क्या प्लांट्स मूव कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। प्लांट्स तो एक ही जगह पर खड़े होकर या एक ही जगह पर फिक्स होकर वो अपने फूड को बनाते हैं। देखिए, जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं वो आपको पहले ही बताया गया कि ये autotrophic mode of nutrition करते हैं। कैसे करते हैं? ये जो है, अ, photosynthesis का एक प्रोसेस होता है, आप सभी जानते हैं। photosynthesis के प्रोसेस के थ्रू जो है, अ, प्लांट्स अपना फूड को बनाते हैं। अब ये क्वेश्चन यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनता है, ये क्वेश्चन आपको हर जगह पूछा जाएगा कि photosynthesis क्या होता है, इसको डिफाइन करना है। देखिए, सबसे पहले हम लोग यहाँ फिगर को देखते हैं। फिगर 12 को देखिए, ये अगर आप देख सकते हैं तो यहाँ पर ये क्लोरोफिल है और इसको जो है पौधों की पत्तियों से निकाला गया है। फिगर 13 में देखिए, क्लोरोफिल जो होता है वह, अ, पौधों की पत्तियाँ जो होती है उसके अंदर एक ऑर्गेनली होता है, उसका जो अंग होता है क्लोरोप्लास्ट, उसके अंदर ये प्रेजेंट होता है क्लोरोफिल।
फिगर 14 को देखिए, जो पेड़ पौधों की जो पत्तियाँ होती है उसका कलर कैसा होता है? ग्रीन कलर होता है। क्यों होता है? क्योंकि इसमें क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है। और आपको ये भी बताया गया था कि क्लोरोफिल जो है वो सनलाइट को ट्रैप कर सकता है, इसलिए पौधों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब आइए बात करते हैं photosynthesis के बारे में। देखिए, फोटो का मतलब होता है लाइट और सिंथेसिस का मतलब होता है बिल्ड करना। तो आपको जैसे कि आप जानते हैं, फोटो का मतलब क्या होता है? लाइट होता है। लाइट को अगर आप देखेंगे तो लाइट जो होता है ना वो फोटोन पार्टिकल्स उसमें होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो फोटो है उसका मतलब क्या होता है? लाइट होता है। और सिंथेसिस का मतलब बिल्ड करना या क्रिएट करना। तो कुल मिलाकर photosynthesis का मतलब हो जाता है बिल्डिंग अप बाय लाइट। इसका मतलब लाइट के द्वारा बनाना। तो प्लांट्स जो होते हैं वह एनर्जी को किसके द्वारा बनाते हैं? सनलाइट के द्वारा बनाते हैं, ठीक है। और इसमें और भी क्या-क्या रॉ मटेरियल्स की ज़रूरत होती है? कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और प्रेजेंस किसकी होनी चाहिए? क्लोरोफिल की, क्लोरोफिल का प्रेजेंस होना चाहिए। तो यहाँ पर मुख्य रूप से यहाँ पर चार जो है, ये जो चार यहाँ पर टर्म है, जो फैक्ट है, इसको याद रखना है। पहला तो आपको सनलाइट का ज़रूरत होगा, सनलाइट। दूसरी चीज़ है कार्बन डाइऑक्साइड, फिर वाटर और फिर in the presence of chlorophyll. तो ये चार चीज़ों को याद रखना है। अब देखिए, क्लोरोफिल जो होता है ना, वो जो प्लांट होती है उसकी जो पत्तियां होती है क्लोरोप्लास्ट, उसकी पत्तियों में जो ऑर्गेनली होती है जिसको हम लोग क्लोरोप्लास्ट कहते हैं, उसी में ये क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, उसके सेल में प्रेजेंट होता है। तो अब ये जो है क्लोरोप्लास्ट जो ऑर्गेनली होता है, ये क्या करता है, इसमें जो क्लोरोफिल है वो सनलाइट को ट्रैप कर सकता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो कार्बन डाइऑक्साइड है और जो वाटर है, ये दोनों मिलकर पौधों में हरे हरे पौधे जो होते हैं उसमें क्या होता है, भोजन बना लेते हैं, ठीक है। तो अगर आपको इसका डेफिनेशन पूछा जाए तो क्या बोलेंगे? तो photosynthesis क्या होगा, एक प्रोसेस होगा जिससे प्लांट जो है अपना फूड को कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को यूज करके सनलाइट एनर्जी को यूज करते हुए क्लोरोफिल के प्रेजेंस में भोजन बनाते हैं। इस प्रोसेस को क्या बोला जाता है, photosynthesis. You can say it is the process in which green plant make their food. Green plant makes their food from carbon dioxide and water using sunlight in the presence of chlorophyll. तो पेड़ पौधे जो होते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को यूज करके या कार्बन डाइऑक्साइड या वाटर को मिला के सनलाइट यूज करके क्लोरोफिल की प्रेजेंस में अपना भोजन बनाते हैं।
तो ये टर्म याद रखना है। क्या बोला जा रहा है आपको? सनलाइट के प्रेजेंस में या सनलाइट को यूज करके कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, ये दोनों मिला के क्या बना लेता है? ये दोनों मिला के जो है, क्लोरोफिल के प्रेजेंस में प्लांट जो है अपना भोजन बनाता है। ठीक है, अब यहाँ पर आपको ये जो फार्मूला है इसको ध्यान रखना है, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आप ध्यान रखिए कि जब भी आपको photosynthesis का प्रोसेस डिफाइन करने के लिए पूछा जाए या photosynthesis के बारे में पूछा जाए तो ये फॉर्मूला आप ज़रूर लिखें। पहले तो डिफाइन ज़रूर करें, उसके बाद आप ये फॉर्मूला, ये जो केमिकल इक्वेशन है, इसको आप ज़रूर लिखें। देखिए, जैसा कि आपको बताया गया कि कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड और यहाँ पर जो वाटर है, ये दोनों मिलकर लाइट एनर्जी को यूज़ करके क्या बना लेगा? ग्लूकोज बना लेगा, साथ ही साथ ऑक्सीजन को रिलीज करेगा। ठीक है, तो इसको ध्यान रखना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड है। दूसरी चीज़ है ये आपका क्या है? एच टू ओ है, और फिर ये दोनों मिलकर लाइट एनर्जी बनाता है। ठीक है, और लाइट एनर्जी बनाता नहीं है, लाइट एनर्जी के प्रेजेंस में, लाइट एनर्जी को यूज़ करके क्लोरोफिल के प्रेजेंस में ये ग्लूकोज बना लेता है। तो यहाँ पर आपको ये जो है याद रखना होगा, ग्लूकोज का फॉर्मूला याद रखना होगा। ठीक है, तो ग्लूकोज का फॉर्मूला क्या होता है? C six H twelve O six. साथ ही साथ यहाँ पर ऑक्सीजन भी रिलीज होता है, तो इसको याद रखना है। Six C O two plus six H two O plus light energy और क्लोरोफिल के प्रेजेंस में ये ग्लूकोज और ऑक्सीजन रिलीज करेगा। ठीक है, ऑक्सीजन रिलीज करेगा, ग्लूकोज ये बना लेगा। तो अब यहाँ पर एक फैक्ट आता है कि photosynthesis का जो प्रोसेस होता है ये कहाँ पर होता है? तो पौधों की जो पत्तियाँ होती है ना, उसमें ये photosynthesis का प्रोसेस होता है। ठीक है, तो आप बोल सकते हैं कि food is made in the green leaves of a plant. ठीक है, तो फूड कहाँ पर बनेगा? प्लांट्स की ग्रीन लीव्स में बनेगा। देखिए अब कैसे बनेगा ये भी आपको बता दिया। तो आपको याद रखना है कार्बन डाइऑक्साइड वाटर मिलकर जो है सनलाइट को यूज करते हुए क्लोरोफिल के प्रेजेंस में ग्लूकोज और ऑक्सीजन बनाता है। ठीक है, चलिए तो आगे हम लोग बात करते हैं। यहाँ पर डिफरेंट टाइप्स ऑफ फूड्स होते हैं जो प्लांट्स बनाते हैं। अब जैसे कि आप ये फिगर देख सकते हैं, ये फिगर इंपॉर्टेंट है, green plants make their own foods by photosynthesis किस तरह से बनाते हैं। देखिए यहाँ पर आप नीचे देखिए, ये जो पौधा है इसमें आप देखिए यहाँ पर जड़ है, ठीक है, और इसके जड़ में ये जो रूट्स है यहाँ से ये वाटर को एब्जॉर्ब कर सकता है, ठीक है, और वाटर को एब्जॉर्ब करते हुए यहाँ पर ये आ, साथ ही साथ ये प्लांट्स के जो लीव्स होता है इसमें ये जाता है।
ठीक है, अब यहाँ पर ये ग्लूकोज बनाता है, यहाँ पर ये स्टार्च बनाता है। देखिए स्टार्च क्या होता है, जो एक्स्ट्रा फूड मटेरियल होता है जिसको प्लांट यूज़ नहीं करता है उसको वो स्टार्च के रूप में स्टोर कर लेता है। जैसे आप ह्यूमन बींग्स को ही देख लें, अगर आप एक्स्ट्रा फूड ले लेते हैं, ज़्यादा फूड ले लेते हैं, तो क्या होता है ना कि वो फूड जब आपका बॉडी यूज़ नहीं करता है तो फिर वो एक जो है वसा के रूप में आपकी बॉडी में स्टोर कर लेता है। फिर हमारे शरीर की जो स्किन होती है वो एक तरह का जो वसा है वो चर्बी बढ़ने लगती है। ठीक है, तो यहाँ पर स्टार्च जो होता है वो स्टोर्ड फूड होता है, तो इसको याद रखना है। ठीक है, और ये फिगर को एक बार आपको बनाना है कॉपी में ध्यान से। ओके, बात करते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पर बात की गई है कि extra glucose is changed into another food called starch. This starch is stored in the leaves of a plant. तो ये कहाँ पर स्टोर हो जाता है? ये प्लांट्स के लीव्स में ये प्रेजेंट हो जाता है। और साथ ही साथ ये जो स्टार्च होता है वो कभी-कभी जैसे कि किसी प्लांट्स में आप जानते हैं कि जो फ्रूट्स होते हैं, जो फ्रूट्स लगते हैं उसमें भी ये स्टार्च के रूप में प्रेजेंट हो जाता है या ग्लूकोज के रूप में वहाँ पर स्टोर हो जाता है। ठीक है, तो अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि प्लांट जो होते हैं ना वो कौन सी एनर्जी को किस एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, जो कि ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो ग्रीन प्लांट जो होते हैं वो सनलाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में क्या करते हैं, कन्वर्ट करते हैं। इसको फैक्ट को ध्यान रखना है। ठीक है, कौन सा फैक्ट है ये? फैक्ट ये है कि green plants convert sunlight energy into chemical energy by carbohydrates. Carbohydrates बनाते हैं जिसको हम लोग ग्लूकोज भी यहाँ कहते हैं, C six H twelve O six. तो इसको ध्यान रखना है कि ग्रीन प्लांट जो होते हैं वो सनलाइट एनर्जी को किस में कन्वर्ट करते हैं, केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। Very important. Okay, अब यहाँ पर आप बहुत सारे फ्रूट्स को देख सकते हैं, फूड देख सकते हैं। तो ये सभी जो फूड है ना वो photosynthesis के प्रोसेस के द्वारा ही प्लांट्स के द्वारा बनाए गए हैं। ठीक है, अब देखिए, अब ये जो फूड होते हैं ना, ये फूड क्या करते हैं, ये photosynthesis के प्रोसेस से बनते हैं और ये जो है ये हमें एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, जब हम इसे अपने बॉडी में कंटेन करते हैं तो ये ह्यूमन बींग्स और एनिमल्स को भी ये क्या करते हैं, ये फूड जो है एनर्जी जो है प्रोवाइड करते हैं। देखिए अब यहाँ पर जो photosynthesis होगा, ये photosynthesis कुछ प्रोसेस में होगा, कुछ स्टेप्स में होगा। तो ये स्टेप्स को ध्यान रखना है। सबसे पहली बात है कि पहला जो है ना वो कौन सा स्टेप होगा, तो सबसे पहला जो है एब्जॉर्प्शन ऑफ सनलाइट होगा। ठीक है, तो आप जानते हैं कि प्लांट्स की जो पत्तियां होती है क्लोरोफिल, वो क्या कर सकती है, सनलाइट को ट्रैप कर सकती है। तो सबसे पहला प्रोसेस क्या होगा कि क्लोरोफिल जो है वो सनलाइट को क्या कर लेगा, ट्रैप कर लेगा, ठीक है। क्लोरोफिल क्या करेगा, सनलाइट को ट्रैप कर लेगा, सनलाइट को एब्जॉर्ब करेगा। सेकेंड थिंग क्या होगा, conversion of light energy into chemical energy. अब सेकेंड प्रोसेस, सेकेंड स्टेप क्या होगा कि जो लाइट एनर्जी है वो किसमें कन्वर्ट होगा, केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट होगा। और वो जो लाइट है ना वो किसमें, वाटर जो है, साथ ही साथ जो वाटर है, आप जानते हैं एच टू ओ, वाटर का फार्मूला क्या होता है, एच टू ओ। तो एच टू ओ जो है वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में स्प्लिट हो जाएगा, मतलब टूट जाएगा, ठीक है। लाइट एनर्जी से हाइड्रोजन जो है और ऑक्सीजन जो है वो दोनों टूट जाएगा, ठीक है। तो सेकंड प्रोसेस में ये होगा। फर्स्ट स्टेप में क्या था कि absorption of sunlight energy by chlorophyll, chlorophyll sunlight energy को एब्जॉर्ब करेगा। सेकेंड प्रोसेस में क्या होगा, सनलाइट एनर्जी के द्वारा जो वाटर है वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में स्प्लिट कर जाएगा, मतलब वो टूट जाएगा, ठीक है। अब थर्ड स्टेप में क्या होगा कि ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है ना वो रिड्यूस होगा, reduction of carbon dioxide by hydrogen to form carbohydrate, ठीक है। अब कार्बोहाइड्रेट बनेगा, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट बनने के लिए मतलब जिसे आप ग्लूकोज कहते हैं, ठीक है। तो अब क्या होगा, यहाँ पर रिडक्शन होगा, ठीक है। देखिए दो चीज़ें होती है ना, आपने केमिकल जो कॉम्बिनेशन होता है उसमें आपने पढ़ा होगा केमिकल रिएक्शन में रिडक्शन और ऑक्सीडेशन का प्रोसेस होता है। तो रिडक्शन में क्या होगा कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो हाइड्रोजन के द्वारा यहाँ पर रिडक्शन होगा, ठीक है। और रिडक्शन होने से क्या होगा कि कार्बो जो कार्बोहाइड्रेट है वो बनेगा, ठीक है। यहाँ पर आपको बताया गया था ना, पहले भी आप ये पढ़े होंगे कि ऑक्सीजन का जुड़ना, ठीक है, ऑक्सीजन का जुड़ना क्या होता है, ऑक्सीजन का जुड़ना या हाइड्रोजन का हटना, ये क्या कहलाता है, ऑक्सीडेशन होता है, ठीक है। या फिर ऑक्सीजन का हटना, ऑक्सीजन का हटना और ऑक्सीजन ये कार्बन डाइऑक्साइड का जुड़ना, ठीक है, ये क्या बोला जाएगा इसको, इसको रिडक्शन बोला जाएगा। तो यहाँ पर रिडक्शन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड होगा हाइड्रोजन के द्वारा, और आ, मतलब हाइड्रोजन के द्वारा मतलब कि सी ओ टू जो है ऐड होगा, ठीक है। सी ओ टू ऐड होने से, हाइड्रोजन से ऐड होने से ये रिडक्शन प्रोसेस बोला जाएगा, और यहाँ पर क्या बनेगा, ग्लूकोज बनेगा, जिसे आप कार्बोहाइड्रेट भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से लाइट एनर्जी जो है वो केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है और अंततः यहाँ पर जो फूड है वो बन जाता है, ठीक है। ये स्टेप्स होता है। अब आपको यहाँ पर ये जो थ्री स्टेप्स है photosynthesis में, ये आपको ध्यान रखने वाली बात है कि photosynthesis need not take place one after the other immediately, मतलब ऐसा जरूरी नहीं है कि एक के बाद तुरंत एक होना ही चाहिए, ठीक है। ये डिफरेंट टाइम्स में जो है आ, हो सकता है, ठीक है, अलग-अलग समय में ये हो सकता है। अब जैसे आप देख लीजिए डेजर्ट में जो प्लांट्स होते हैं, जो मरुस्थल होते हैं ना, जहाँ पर, जैसे कि आप थार का मरुस्थल देख लें, ठीक है, तो, तो ये जो डेजर्ट प्लांट होते हैं, यहाँ पर क्या होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वहाँ पर carbon dioxide at night and prepare an intermediate product which is act upon by the sunlight energy absorb by chlorophyll. अब देखिए desert plant take up carbon dioxide, तो डेजर्ट प्लांट जो होते हैं ना वो कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं, कब लेते हैं? रात के समय में लेते हैं, ठीक है। जो मरुस्थलीय जो पौधे होते हैं, पेड़ पौधे, वो कार्बन डाइऑक्साइड कब लेते हैं? रात के समय में लेते हैं, ठीक है, और फिर अपना जो भोजन है वो बनाते हैं, ठीक है, जब उसको सनलाइट एनर्जी मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ये जो photosynthesis का प्रोसेस है वो ज़रूरी नहीं है कि वन आफ्टर वन कंटिन्यूअसली हो, ठीक है, ये कभी भी किसी भी समय हो सकता है। तो ये हम लोगों ने देखा स्टेप्स ऑफ photosynthesis को। अब आइए बात करते हैं कंडीशंस नेसेसरी फॉर photosynthesis. अब photosynthesis के लिए कौन-कौन सी कंडीशंस होनी चाहिए, ठीक है। तो आपको यहाँ पर बताया गया कि इसमें चार चीज़ें इंपॉर्टेंट है। पहली तो sunlight, chlorophyll, carbon dioxide and water. तो ये चार चीज़ों से ही मिलकर पौधे अपना भोजन बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप एक्सपेरिमेंट को देख सकते हैं, कुछ एक्सपेरिमेंट को, जिससे कि आपको ये प्रूफ हो जाए, आप ये प्रूफ कर पाएँ कि सनलाइट, क्लोरोफिल और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो photosynthesis के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। It means इसके बिना पेड़ पौधे अपना भोजन नहीं बना सकते हैं, ठीक है। तो ये जो एक्सपेरिमेंट है वो हम लोग बात करेंगे कि ये किस तरह से होता है। देखिए, green leaves make starch as a food. तो एक्स्ट्रा फूड जो होता है वो उसको स्टार्च क्या करता है, ग्रीन लीव्स क्या करता है, स्टार्च के रूप में स्टोर कर लेता है। और स्टार्च जो होता है ना वो क्या करता है, जो आयोडीन सॉल्यूशन होता है उसको वो ब्लू ब्लैक कलर देता है। स्टार्च क्या करता है, देखिए स्टार्च जो है ना एक ग्लूकोज का ही फॉर्म है, एक फूड का फॉर्म है, कार्बोहाइड्रेट का ही फॉर्म है। तो starch gives a blue black colour with iodine solution. तो जब आप स्टार्च को आयोडीन सॉल्यूशन में मिलाएँगे तो ये ब्लू ब्लैक सॉल्यूशन देगा, ब्लू ब्लैक कलर देगा, ठीक है। थोड़ा सा मतलब ब्लू, ठीक है, नीला और काला रंग का ये जो है कलर आपको देगा। देखिए, तो सबसे पहले हम क्या कर सकते हैं, जो पौधों की जो पत्तियाँ होती हैं ना उसको हम लोग डी स्टार्च कर सकते हैं, ठीक है। तो उसको सबसे पहले हमको क्या करना होगा, हमें उसको डी स्टार्च करना होगा photosynthesis के प्रोसेस के लिए। तो आइए देखते हैं यहाँ पर सबसे पहले हम लोग कैसे इसको डी स्टार्च करेंगे। The plant will use up all the starch stored in its leaves in about three days.
टाइम, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना होगा, जब आप प्लांट को अंधेरे जगह में रखते हैं, ठीक है, तो अंधेरे जगह में रखने से क्या होता है कि ये जो है ना, ये अपना और ज़्यादा स्टार्च को नहीं बना सकता है, ठीक है, क्योंकि अंधेरे में वहाँ पर आप उसको सनलाइट नहीं मिल रहा है, तो सनलाइट नहीं मिलने से पौधे जो है और ज़्यादा फूड नहीं बना पा रहा है, स्टार्च नहीं बना पा रहा है, ठीक है। इसलिए सबसे पहले क्या करना है आपको, प्लांट को किसी अंधेरे जगह में रख देना, अंधेरे कमरे में रख देना है, ठीक है। अब उस प्लांट में जो मौजूद स्टार्च पहले से है उसको वो प्लांट क्या करेगा, वो धीरे-धीरे सारा उसको यूज़ कर लेगा, ठीक है। अब तीन दिन तक आपको इसी तरह से छोड़ देना है जब तक वो स्टार्च को पूरा यूज़ नहीं कर लेता है, ठीक है। अब उसके बाद तीन दिन के बाद उस पौधे के प्लांट में, उस प्लांट के लीव्स में जो है कोई भी स्टार्च नहीं बचेगा। अब क्या करेंगे, अब हम बोल सकते हैं कि वह जो प्लांट की जो पत्तियां होती है वो डिस्टार्च हो चुकी है, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पर हम लोग एक्सपेरिमेंट अब हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। अब कैसे करेंगे, देखिए, the plant growing in a pot is called potted plant. एक बात ध्यान रखना है, जिस पॉट में आप उसको रखते हैं प्लांट को पॉटेड प्लांट बोल सकते हैं, ये कोई बड़ा इशू नहीं है। देखिए, अब experiment to show the sunlight is necessary for photosynthesis. First process क्या करेंगे, सबसे पहले एक प्लांट को पॉटेड प्लांट लेंगे जिस पॉट में वो रखा गया है, ठीक है, और उसमें ग्रीन लीव्स जिसमें होगा, place it in a completely, फिर उसे डार्क प्लेस में जो है तीन दिन तक रखेंगे जब तक कि वो डिस्टार्च नहीं हो जाता है, अपने एक्सपेरिमेंट को शुरू करने से पहले, ठीक है, ये काम हो गया। सेकेंड प्रोसेस में क्या करेंगे कि एल्यूमिनियम फॉइल लेंगे। एल्यूमिनियम जो मेटल होता है ना, उसकी जो पत्तियां होती है, ठीक है, एक फॉइल, एक स्ट्रिप लेंगे, एक पत्ती के टाइप का होता है, ठीक है, एक थिन उसकी पत्ती लेंगे एल्यूमिनियम की, और पूरे पत्ती के बीचों बीच उसको रैप कर देंगे, उसको ढक देंगे, ठीक है, बोथ this sides, दोनों तरह से, पौधे जो पत्तियां होती है उसके नीचे भी और ऊपर भी, ठीक है। अब एल्यूमिनियम फॉइल को मतलब फिक्स्ड उसको कर देंगे, टाइटली फिक्स कर देंगे, ठीक है। कैसे कर देंगे, वो पेपर क्लिप होता है ना, ठीक है, उससे जो है हम लोग उसमें फिक्स कर देंगे, जिससे कि वहाँ पर उसके अंदर में सनलाइट इन जो है वो इंटर ना कर सके, ठीक है। अब हम लोग क्या देखते हैं कि यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात है कि एल्यूमिनियम फॉइल को जब आप फिक्स करेंगे तो ये ध्यान रखें कि जो पत्ती है ना उसके पूरे पार्ट को वो ना कवर कर ले, कुछ स्मॉल पार्ट को ही कवर कर ले, ठीक है, और बाकी के पार्ट्स को हम लोग धूप में अनकवर्ड ऐसे ही खुला छोड़ देंगे।
तो अब देखते हैं आइए क्या होगा यहाँ पे। अब देखिए जहाँ पर एल्यूमिनियम फॉइल, जहाँ पर आपने पत्ती को ढका है एल्यूमिनियम से, एल्यूमिनियम फॉइल से जो लीफ को ढका है वहाँ पर सनलाइट एनर्जी नहीं पहुँच पा रही है, और जहाँ पर नहीं ढका हुआ है वहाँ पर सनलाइट पहुँच रही है, ठीक है। अब ये पॉटेड प्लांट को जो है हम लोग क्या करेंगे, तीन से चार दिन तक जो है यहाँ पर रख देंगे धूप में, ठीक है। अब क्या करेंगे, आप यहाँ पर फिगर भी देख सकते हैं, इस तरह से देख लीजिए। देखिए यहाँ पर ये जो parts of leaf expose to sunlight आप देख सकते हैं दोनों तरफ खुला हुआ है और बीच में जो है वो एल्यूमिनियम फॉइल से ढक दिया गया है, ठीक है। ये पत्ती जो है आप देख सकते हैं ए नंबर जो फिगर है। अब फोर्थ में क्या करेंगे, pluck the partially covered leaf from the plant. अब जो है ना लीफ को तोड़ लेंगे प्लांट से, ठीक है, और फिर उसका जो एल्यूमिनियम फॉइल है उसको हटा देंगे धीरे से। अब उस लीफ को, उस पत्ती को जो बॉइलिंग वाटर है, ठीक है, उसमें जो है कुछ मिनट तक रखेंगे, उबलते हुए पानी में उस पत्ती को कुछ देर तक रखेंगे। इससे क्या होगा कि जो सेल मेम्ब्रेन है उस पत्ती की, वो जो है वो ब्रेक डाउन हो जाएगा, वो टूट जाएगा, ठीक है। और फिर क्या करेंगे, make the leaf more permeable to iodine solution present inside the leaf से। अब क्या करेंगे कि जो पत्ती है ना उसको हम लोग जो है उसमें हम लोग आयोडीन सॉल्यूशन को डालेंगे, ठीक है। अब आप यहाँ पर देखिए, जो सबसे पहले तो पहला फिगर में जिस तरह से आपने देखा कि एल्यूमिनियम फॉइल से पत्ती को ढका गया है, फिर बी में आप देख रहे हैं कि इसको जो है निकाल कर, उसका जो फॉइल है एल्यूमिनियम फॉइल, उसको निकाल कर कुछ देर तक यहाँ पर पानी में एक मिनट तक उबाला गया है। फिर सी ऑप्शन में देखिए, इससे क्या होगा कि उस पत्ती की जो क्लोरोफिल है वो पूरी तरह से यहाँ पर हट चुकी है, ठीक है। अब दूसरी चीज़ है कि हम लोग डी नंबर में या फिगर में देखिए, अब उस पत्ती में हम लोग क्या करेंगे, आयोडीन सॉल्यूशन को डालेंगे, नमक का घोल ले लेंगे और कुछ बूंद जो है उसका वहाँ पर डालेंगे पत्ती में, ठीक है। तो इससे क्या होगा, जब आप ऐसा करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जहाँ पर आपने, जहाँ पर आपने एल्यूमिनियम फॉइल से पत्ती को कवर किया था वहाँ पर जो है आयोडीन सॉल्यूशन का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है। क्यों प्रभाव नहीं पड़ता है आ, बताएँगे अभी देखिए। और पौधे की पत्ती जो है जहाँ पर आ, जो है एल्यूमिनियम फॉइल से जहाँ पर वो नहीं ढका था वहाँ पर जैसे ही आपने आयोडीन सॉल्यूशन को डाला तो पत्ती क्या हो गई, वहाँ पर पूरी तरह से वो ब्लू एंड ब्लैक कलर हो गई, ठीक है।
तो आपको पहले ही बता दिया गया था कि स्टार्च जो है वो आयोडीन सॉल्यूशन में ब्लू ब्लैक कलर देता है। तो अब आप देखिए, प्लांट के पत्ती में जिस पार्ट में स्टार्च मौजूद था वहाँ पर जो है ब्लू ब्लैक कलर हो गया, लेकिन जिस पार्ट में इसको एल्यूमिनियम फॉइल से ढका गया था वहाँ पर ब्लू ब्लैक कलर नहीं हुआ। ठीक है, अब ये जो, ये जो पत्ती है इसको आपको क्या करना है, हाँ अब ये पूरा का पूरा प्रोसेस आपको मैंने बता दिया गया है, बता दिया है, ठीक है। और इसमें जो है अब देखिए क्या करना है और आगे, जैसा कि आपको बताया कि ये जो पत्ती है इसको तोड़कर एक बीकर में रखना है जिसमें कि अल्कोहल होना चाहिए, ठीक है। अब आप देखिए पुट दी फाइव नंबर में अगर आप फिफ्थ स्टेप में देखें तो बीकर कंटेनिंग सम अल्कोहल, उसमें अल्कोहल लेना है। Place the beaker containing alcohol and leaf in water bath, ठीक है। A water bath is bigger used here for heating alcohol because alcohol is highly inflammable liquid. तो आपको ध्यान रखना है कि जो अल्कोहल है ना उसको थोड़ा सा बड़े बीकर में आपको रखना है, ठीक है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर इन्फ्लेमेबल, ज्वलनशील होता है। So if alcohol is heated directly over a flame it will catch fire, तो ये इसमें आग लग सकती है, ठीक है। आ, तो यहाँ पर जो है अल्कोहल के साथ पत्ती को क्या किया गया है, इसको यहाँ पर जो है रखा गया है स्मॉल बीकर में। देखिए heat the water in the bigger beaker. अच्छा, यहाँ पर क्या करना है कि बड़े वाले बीकर में आपको वाटर को हीट करना है और स्मॉल बीकर में आपको अल्कोहल के साथ जो पत्ती रखी हुई है उसको बॉईल करना है, ठीक है। अब इससे क्या होगा, this boiling alcohol will extract chlorophyll from the green leaf. अब इससे क्या होगा कि जो क्लोरोफिल जो है ना वो पूरा का पूरा जो है एक्सट्रैक्ट कर लिया जाएगा, ठीक है, रिमूव हो जाएगा। जो बाकी का यहाँ पर जो क्लोरोफिल प्रेजेंट था प्लांट में, पौधों में की पत्तियों में, वो रिमूव हो जाएगा। और ग्रीन लीफ को यहाँ पर तब तक जो है आपको बॉईल करना है कि जब तक उसका क्लोरोफिल पूरी तरह से निकल नहीं जाता है, ठीक है। अब इस तरह से जो लीफ है वो कलरलेस हो चुका है। अब कलरलेस लीफ को क्या करना है, अल्कोहल से निकाल कर इसको थोड़ा सा वॉश कर लेना है, ठीक है, गर्म पानी से। और फिर इसको क्या करना है, place the colourless leaf into petri dish. अब इसको एक पेट्री डिश में इसको रखना है, ठीक है, कोई डिश है यहाँ पर इसको रखना है और इसमें आयोडीन सॉल्यूशन डालना है। तो जब आप आयोडीन सॉल्यूशन डालेंगे तो इससे क्या होगा, जो मिडिल पार्ट है लीफ का, वो जो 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 एल्यूमिनियम फॉइल से कवर था उसमें जो है ब्लू ब्लैक कलर नहीं आएगा, ठीक है। लेकिन जो रेस्ट पार्ट है जहाँ पर स्टार्च प्रेजेंट था वहाँ पर क्या है कि जो पौधे की जो पत्ती है वो एक ब्लू ब्लैक कलर देगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जिस पार्ट में क्लोरोफिल प्रेजेंट नहीं था, जिस पार्ट में क्लोरोफिल प्रेजेंट नहीं था वहाँ पर जो है क्या हुआ, वहाँ पर स्टार्च नहीं बन पाया, ठीक है। अब यहाँ पर जो अनकवर्ड लीफ है which was exposed to sunlight turns blue black on adding iodine solution showing that starch is present. तो अब जिस जगह पर, अ, जो है फॉइल नहीं था वहाँ पर स्टार्च बना था, और, अ, जहाँ पर नहीं था, अ, जो है फॉइल जहाँ पर आपने लगाया था वहाँ पर स्टार्च नहीं बना। इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब है कि लीफ का वह पार्ट जो एक्सपोज था, मतलब जो खुला हुआ था सनलाइट में, वहाँ पर photosynthesis का प्रोसेस हुआ और वहाँ पर स्टार्च बना, ठीक है। अब since the part of leaf which was covered and hidden from sunlight, अब जिस पार्ट को आपने, अ, हिडन फ्रॉम सनलाइट रखा था उसमें जो है स्टार्च कंटेंट नहीं होने से वहाँ पर क्या हुआ, वहाँ पर, अ, स्टार्च, अ, जो है वो नहीं बन पाया, वहाँ पर, अ, जो है क्लोरोफिल नहीं होने से photosynthesis का प्रोसेस नहीं हो पाया, जिससे कि स्टार्च नहीं बन पाया। तो ये जो एक्सपेरिमेंट था, यहाँ से आप क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं? यहाँ से कंक्लूजन यही निकाल सकते हैं कि sunlight is necessary for the process of photosynthesis. It means photosynthesis के प्रोसेस के लिए सनलाइट वेरी इंपॉर्टेंट है। Second thing, leaves make starch as food by photosynthesis. Photosynthesis के प्रोसेस के लिए, अ, जो है, अ, यहाँ पर लीव्स जो होते हैं ना, वो photosynthesis के प्रोसेस के ही थ्रू स्टार्च को फॉर्म करते हैं। तो यहाँ पर दो कंक्लूजन इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट क्या है कि photosynthesis के प्रोसेस के लिए सनलाइट नेसेसरी है, और सेकेंड, लीव्स जो है वो photosynthesis के प्रोसेस से ही स्टार्च बना पाते हैं, ठीक है। अब जैसे कि, अ, आप देखेंगे जो कॉमन प्लांट होते हैं, साधारण, अ, जो पेड़ पौधे होते हैं ना, उसमें आप देखेंगे उसकी जो पत्तियाँ होती है वो साधारणतः हरी होती है, हरे रंग की होती है, ठीक है। क्यों होती है? क्योंकि उसकी पत्तियों में जो होता है ना, एक ग्रीन पिगमेंट होता है जिसको हम लोग क्लोरोफिल बोलते हैं, एक हरा रंजक होता है जो उसको रंग देने का कार्य करता है। लेकिन कुछ प्लांट होता है ना, उसमें क्या होता है, वो पार्शियली ग्रीन होता है। अ, जैसे कि आप यहाँ पर वेरिएटेड लीव्स को देख सकते हैं, इसमें क्या है ना कि ये पार्शियली कलर है, इसमें पार्शियली ये ग्रीन है, ठीक है। तो, अ, यहाँ पर वाइट कलर भी है और ग्रीन कलर भी है। तो इस तरह का जो, अ, प्लांट होता है, इस तरह की जो पत्तियाँ होती है, इसमें भी क्लोरोफिल होता है, लेकिन जो वाइट पार्ट होता है ना, इस, अ, पत्तियों की, इस तरह की पत्तियों का जो ये वाइट पार्ट होता है, वहाँ पर क्लोरोफिल प्रेजेंट नहीं होता है, ठीक है। इसके कारण इसका रंग कैसा हो जाता है, वो वाइट हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह की जो पत्तियाँ होती है वो पार्शियली ग्रीन पार्शियली वाइट होता है। इस, इस तरह की जो पत्तियाँ होती है हम लोग वेरीगेटेड लीव्स बोलते हैं, ठीक है। इसको ध्यान रखना है कि वेरीगेटेड जो लीव्स होता है ना वो क्या होता है। अब आप देखेंगे कुछ क्रोटन की जो प्लांट्स होती है या फिर कोलस होती है, इसमें भी वेरीगेटेड लीव्स होता है, जो पार्शियली ग्रीन होता है पार्शियली वाइट होता है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोगों ने यहाँ पर एक्सपेरिमेंट के थ्रू से हम लोगों ने देखा कि किस तरह से पेड़ पौधों के लिए सनलाइट इंपॉर्टेंट है photosynthesis प्रोसेस के लिए, ठीक है। अब सेकेंड एक्सपेरिमेंट क्या है, experiment to show that chlorophyll is necessary for photosynthesis. अभी आपने कंक्लूजन में क्या देखा कि photosynthesis के लिए सनलाइट इंपॉर्टेंट है, ठीक उसी तरह से photosynthesis के प्रोसेस के लिए क्लोरोफिल भी इंपॉर्टेंट है। अब आइए इसको समझते हैं कैसे होगा। सबसे पहला स्टेप में क्या करना है, एक पॉटेड प्लांट लेना है। जैसे कि मान लेते हैं क्रॉटन का हमने एक प्लांट ले लिया, जिसका जो लीफ है वो पार्शियली ग्रीन और पार्शियली वाइट है, ठीक है। अब यहाँ पर जो आप फिगर है इसको देखिए, जो है ना एक क्रोटन का हमने क्या कर लिया, एक लीफ ले लिया, एक प्लांट ले लिया, पॉटेड प्लांट, और उसकी जो पत्ती है वो पार्शियली ग्रीन और वाइट है। अब green part of the leaf में जो है ना वहाँ पर क्लोरोफिल प्रेजेंट है, लेकिन वाइट पार्ट में क्या है, वहाँ पर क्लोरोफिल प्रेजेंट नहीं है। ये हम लोगों ने अभी देखा। अब क्या करना है, उस प्लांट को जो है ना एक अंधेरे कमरे में रखना है। कितने दिन तक, तीन दिन तक उस प्लांट को अंधेरे कमरे में रखना है, जिससे क्या होगा, उस प्लांट की जो पत्तियाँ हो है वो पूरी तरह से डिस्टार्च हो जाएगा, ठीक है, स्टार्च हट जाएगा। अब थर्ड स्टेप में क्या होगा, take out the potted plant from the dark place and keep it in bright sunshine for three to four days. अब क्या करना है, जो पॉटेड प्लांट है उस पॉटेड प्लांट को डार्क प्लेस से जो है बाहर निकालना है और फिर उसको सूर्य की रोशनी में, सनशाइन में उसको रखना है। फोर्थ प्रोसेस में क्या करना है, उस पत्ती को तोड़ लेना है, लीफ को, ठीक है, फिर उसको वाटर में बॉईल करना है कुछ मिनट तक, जिससे क्या हो जाएगा कि उसका जो ग्रीन कलर है वो क्लोरोफिल पूरी तरह से हट जाएगा, ठीक है। इसको जो है आपको अल्कोहल में भी बॉईल करना होगा। अब देखिए green parts of the leaf get decolorized, decolorized, तो इससे क्या होगा ना कि ग्रीन पार्ट्स जो है वो पूरी तरह से डिकलर्ड हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोगों को एक डिकलर्ड यहाँ पर लीफ मिल जाएगा। अब क्या करना है, इसको थ्रोली वॉश कर लेना है लीफ को गर्म पानी के साथ, ठीक है, जिससे कि यहाँ पर ये किसी भी तरह का अगर क्लोरोफिल यहाँ पर प्रेजेंट है तो इसको क्या कर लेना है, रिमूव कर लेना है।
अब देखिए क्या करेंगे, इसमें आयोडीन सॉल्यूशन कुछ डालेंगे। तो अब यहाँ पर आप बी फिगर में देखिए, 19 फिगर 19 में आप पहला ए में देखिए कि ये पार्शियली ग्रीन है और पार्शियली वाइट है, लेकिन बी में देखिए यहाँ पर क्लोरोफिल पूरी तरह से रिमूव हो चुका है इसको अल्कोहल में बॉइलिंग करने से। अब यहाँ पर नेक्स्ट जो सीन फिगर है यहाँ पर आप देखिए इसमें क्या किया गया है कि इसमें आयोडीन सॉल्यूशन डाला गया है। तो जब आप इसमें आयोडीन सॉल्यूशन डालेंगे, ठीक है, तो इससे क्या होगा, pour iodine solution over the colourless leaf and observe the change in colour of the leaf. तो जब आप यहाँ पर ऑब्जर्व करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, जो आउटर पार्ट था लीफ का, ठीक है, जो ओरिजिनली वाइट था वो जो है ब्लू ब्लैक कलर नहीं हुआ, ठीक है, क्योंकि आपको पता है ना कि स्टार्च जो है वो ब्लू ब्लैक कलर देता है, ठीक है। अब वहाँ पर स्टार्च प्रेजेंट था ही नहीं, तो इससे क्या हुआ, ब्लू ब्लैक कलर नहीं हुआ, ठीक है। अब क्या हुआ, present in no starch is present in the outer part of the leaf, उसमें नहीं था। अब इस ऑब्जर्वेशन से आप यहाँ से कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि photosynthesis के प्रोसेस के लिए या स्टार्च को बनाने के लिए जो है वो क्या चाहिए, क्लोरोफिल का प्रेजेंटेशन भी इंपॉर्टेंट है, क्लोरोफिल बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो इस तरह से हमने देखा कि जो लीफ था उसका जो इनर पार्ट था वो ओरिजिनली यहाँ पर ग्रीन था जिसमें कि क्लोरोफिल प्रेजेंट था, तो वो वो क्या हुआ, ब्लू ब्लैक कलर हो गया। आ, कैसे हुआ, जब आपने उसमें आयोडीन सॉल्यूशन को डाला, ठीक है। और यहाँ से आप बोल सकते हैं कि chlorophyll is necessary for the process of photosynthesis to take place. तो photosynthesis के प्रोसेस को करने के लिए या होने के लिए क्लोरोफिल इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर थर्ड एक्सपेरिमेंट क्या है, थर्ड एक्सपेरिमेंट में कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो photosynthesis के लिए प्रोसेस के लिए इंपॉर्टेंट है। अब ये एक्सपेरिमेंट भी आप देख सकते हैं। सबसे पहले पॉटेड प्लांट लेना है, ठीक है, एक लंबा और पतला जो है पतली यहाँ पर पत्ती लेनी है, पौधे की पत्ती लेनी है, और इसको जो है सबसे पहले तीन दिन तक एक अंधेरे कमरे में रख देना है। फिर क्या करना है, एक ग्लास बोतल लेना है जिसका मुंह जो है वो चौड़ा होना चाहिए और उसमें जो है कुछ पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का सॉल्यूशन डाल देना है, ठीक है। अब पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का सॉल्यूशन क्या करेगा, जो कार्बन डाइऑक्साइड है ना उस पत्ती से वो उसको क्या करेगा, आ, उसको वो जो है एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है, absorb the carbon dioxide gas from the air present in the glass bottle. अब उस ग्लास बोतल में जो भी एयर में कार्बन डाइऑक्साइड था उसको वो एब्जॉर्ब कर लेगा। तो इस तरह से उस ग्लास बोतल में अब क्या हुआ, वहां पर कार्बन डाइऑक्साइड नहीं रहा, no carbon dioxide left in the air inside the glass bottle. तो अब ग्लास में जो है कार्बन डाइऑक्साइड नहीं बचा। अब क्या करना है, एक रबर कॉर्क की सहायता से जो ग्लास का माउथ है, जो बॉटल है, उसको क्या करना है, उसको टाइट कर देना है, ठीक है। और फिर क्या करना है, जो पत्ती है ना उसको टू हाफ्स में कट कर देना है, उसको कट कर दीजिए आप, ठीक है, अब देखते हैं आगे क्या होता है। अब देखिए, upper half of the leaf should remain outside the glass bottle and only the lower half of the leaf should be inside the glass bottle. अब नीचे वाला जो पार्ट है वो बॉटल के अंदर रहना चाहिए। अब इस पॉटेड प्लांट को क्या करना है, जैसे कि आपने फिगर में देखा कि इसको तीन से चार दिन तक जो है इसको फिर इसको निकाल कर डिपॉटेड प्लांट, हाँ, इसको क्या करना है, one discharge leaf half inside the glass bottle containing potassium hydroxide is kept in sunlight for three to four days. अब तीन से चार दिन तक जो है ना इसी तरह से ग्लास के साथ जो है इसको सनलाइट में रख देना है। ठीक है, अब आप इस पीरियड में क्या देखेंगे कि जो upper half of the leaf है जो ग्लास के बाहर है वहाँ पर जो है कार्बन डाइऑक्साइड उसको मिल रहा है एयर से, तो इसके कारण क्या होगा कि वो जो है वहाँ पर भोजन बनेगा, स्टार्च बनेगा। लेकिन जो पार्ट ग्लास के अंदर है वहाँ पर क्या होगा कि भोजन नहीं बन पाएगा। ठीक है, तो ऐसा क्यों होगा? ऐसा इसलिए होगा क्योंकि बॉटल के अंदर यहाँ पर जो है कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट नहीं है, तो जिसके कारण जो है वो भोजन को नहीं बना पा रहा है। ठीक है, और वहाँ पर फ्रेश एयर प्रेजेंट नहीं है। अब सिक्स स्टेप में क्या करना है, जो लीफ है उसको तोड़ लेना है प्लांट से। ठीक है, उसको क्या करना है, उसको तोड़ लेना है और उसका जो ग्रीन कलर है उसको क्लोरोफिल जो है उसको रिमूव कर देना। अब कैसे रिमूव करना है, boiling it in alcohol. Alcohol में जब आप बॉइलिंग करेंगे तो वो रिमूव हो जाएगा। ठीक है, अब जब आपने रिमूव कर लिया, वो जब वो डीकलर हो गया तब उसको क्या करना है, फिर उसको वॉश कर लेना है वाटर से। ठीक है, और फिर जो नेक्स्ट स्टेप है उसमें क्या करना है कि आयोडीन का कुछ सॉल्यूशन है उस लीफ में डाल देना है। तो जब आप लीफ में डालेंगे तो यहाँ पर आप कुछ ऑब्जर्व करेंगे। ऑब्जर्व क्या करेंगे कि लीफ का जो कलर है उसमें कुछ चेंजिंग हो रहा है। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ से आपको क्या पता चलेगा कि जो लोअर पार्ट था लीफ का, वहाँ पर क्या हुआ कि कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होने से वहाँ पर स्टार्च नहीं बना, जिससे कि वहाँ ब्लू ब्लैक कलर नहीं आया, क्योंकि स्टार्च जो है वो ब्लू ब्लैक कलर देता है। ठीक है, लेकिन जो half upper parts of the leaf था वहाँ पर क्या हुआ कि वो ब्लू ब्लैक कलर आ गया। क्यों आया? क्योंकि half parts of the leaf जो था वो वहाँ पर क्लोरोफिल प्रेजेंट था, सनलाइट की प्रेजेंस वो यूज़ कर रहा था, जिससे कि वहाँ पर भोजन बन गया। ठीक है, तो इस ऑब्जर्वेशन से आप कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि the photosynthesis to make starch in the leaf does not take place without carbon dioxide. मतलब कि कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ही ज़्यादा नेसेसरी है photosynthesis के प्रोसेस के लिए। Carbon dioxide is must important है। यहाँ पर आप कार्बन डाइऑक्साइड के बिना photosynthesis नहीं करवा सकते हैं। ओके, अगर हम लोग दसवां यहाँ पर स्टेप देखें तो फिर वही बात है कि आप बोल सकते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो photosynthesis के प्रोसेस के लिए इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर photosynthesis के प्रोसेस के लिए जो रॉ मटेरियल जो चाहिए था वो क्या-क्या चाहिए था, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, ठीक है। तो ये सभी जो है ना ये जो है photosynthesis के लिए रॉ मटेरियल था, ठीक है। तो preparation of carbon dioxide by plants by process of photosynthesis requires two materials और टू सब्सटेंसेस। अब ये दो मटेरियल है, टू सब्सटेंसेस है। अगर आपको रॉ मटेरियल पूछा जाए कि वो दो कौन कौन सा रॉ मटेरियल है, तो आपको यहाँ पर ये दोनों का नाम लिखना है, कौन कौन सा, यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे कि किस तरह से जो प्लांट्स है ना वो कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं। तो आ, हम जानते हैं कि यहाँ पर जो पौधे की जो पत्तियाँ होती है ना, उसकी पत्तियों में बहुत ही छोटा-छोटा छिद्र होता है, टाइनी पोर्स होते हैं, ठीक है, जिसको हम लोग स्टोमेटा बोलते हैं। तो पौधों की पत्तियों में जो टाइनी पोर्स होते हैं, जो छोटी छिद्र होती है ना, उसको स्टोमेटा बोला जाता है। और ये जो स्टोमेटा है, तो यहाँ पर ग्रीन प्लांट्स इससे क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को गेन करते हैं। कहाँ से? एयर से गेन करते हैं। किस लिए गेन करते हैं? For the process of photosynthesis. हम लोगों ने अभी देखा कि photosynthesis इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसी स्टोमेटा के थ्रू जो है कार्बन डाइऑक्साइड क्या होता है, यहाँ पर इंटर करता है पौधे की पत्तियों में, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप फिगर देखिए, फिगर 21 देखिए। आप जो फिगर देख रहे हैं ना, जो एक तरह का जो है गार्ड सेल्स है, इसको भी आपको याद रखना है। तो ये गार्ड सेल से घिरा हुआ है, ओपन स्टोमा। देखिए स्टोमेटा जो पोर्स है, जो छिद्र है, छोटे-छोटे छिद्र, यहाँ पर ये ओपन स्टोमा है। आप यहाँ पर बी में देख सकते हैं, बी फिगर में क्लोज्ड स्टोमा है, ये जो है ना बंद है और गार्ड सेल के द्वारा घिरा हुआ है, ठीक है। तो इस फैक्ट को भी आपको याद रखना है कि ओपनिंग और क्लोजिंग जो स्टोमेटा है या स्टोमेटल जो पोर्स है, उस, उसको कंट्रोल कौन करता है, उसके ओपनिंग और क्लोजिंग होने के लिए ये जो कंट्रोल होता है वो कौन करता है, तो ये गार्ड सेल करता है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है कि the opening and closing of stomatal pores is controlled by the guard cell. तो किसके द्वारा कंट्रोल किया जाता है, गार्ड सेल के द्वारा, ठीक है। जब वाटर जो है ना गार्ड सेल में फ्लोज करते हैं, ठीक है, तो वो क्या हो जाता है, वो स्वेल कर जाता है, फूल जाता है, ठीक है, और क्या हो जाता है, कर्व हो जाता है। तो इससे क्या होता है कि पोर जो होता है वो ओपन हो जाता है। वहीं पर अगर आप दूसरी तरफ से देखें तो जब गार्ड सेल वाटर को लूज करता है तो इससे क्या होता है, वो श्रिंक हो जाता है, छोटा हो जाता है, स्ट्रेट हो जाता है और क्लोज हो जाता है। तो इस तरह से वो ओपन और क्लोज होता है। तो लार्ज यहाँ पर क्या होता है ना कि जब ये सेल <laughs> जब ये गार्ड सेल ओपन और क्लोज होते हैं तो यहाँ पर लार्ज अमाउंट में क्या होता है, वाटर जो है ये गेन करता है और लॉस्ट भी करता है, ठीक है। इसलिए यहाँ पर क्या हो पाता है, so when the plant does not need carbon dioxide and wants to conserve water, the stomatal pores are close. जब इसको कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत नहीं होगी तो उस समय ये क्या कर लेगा, अपने स्टोमेटल पोर्स को ये क्लोज कर लेगा, ठीक है। अब इसी प्रोसेस में, photosynthesis के ही प्रोसेस में क्या होता है, ऑक्सीजन भी प्रोड्यूस होता है और इसी स्टोमेटल पोर्स के थ्रू जो है वो एटमॉस्फेयर में बाहर आता है। तो यहाँ पर एक नोट करने वाली बात है कि जो स्टोमेटा है, ठीक है, वो ग्रीन स्टेम्स में भी प्रेजेंट होते हैं, जो तना होता है ना वहाँ पर भी प्रेजेंट होता है, ठीक है। आपको ध्यान रखना है कि सिर्फ ये पौधों की पत्तियों में ही प्रेजेंट नहीं होता है, बल्कि ये स्टेम में, ठीक है, यहाँ पर भी प्रेजेंट होता है। तो प्लांट जो होता है ना ये आ, क्या करता है, यहाँ पर photosynthesis का प्रोसेस यहाँ पर भी कर पाता है। तो इससे क्या पता चलता है, इससे क्या क्लियर होता है, तो स्टोमेटा जो है वो गैसेस के मूवमेंट को अलाउ करता है, ठीक है। अगर हम लोग बोलें दूसरे वर्ड्स में तो क्या बोल सकते हैं कि जो गैस होता है ना, एक्सचेंज होता है वो प्लांट्स में, ठीक है, किसके थ्रू, स्टोमेटा के through. The gases exchange in plants take place through the stomata in leaves, ठीक है। अब देखिए कुछ पौधों की जो पत्तियां होती है वो बहुत ज़्यादा चौड़ी होती है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, तो उसके लो लोअर जो साइड होता है ना वहीं पर सिर्फ इसमें क्या हो पाता है, वहाँ पर सिर्फ स्टोमेटा होता है। यहाँ पर और एक पॉइंट नोट करने लायक है कि जो एक्वेटिक प्लांट होते हैं, वो एक्वेटिक प्लांट कौन होते हैं, जो वाटर में प्लांट उगते हैं, पानी के अंदर जो पनपते हैं, वैसे प्लांट एक्वेटिक प्लांट होते हैं। ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस को कैसे यूज़ करते हैं, ये वाटर में जो डिजॉल्व होता है कार्बन डाइऑक्साइड गैस उसको वो यूज़ करते हैं। आप फिगर 22 देखिए किस तरह से यहाँ पर स्टोमेटा जो है वो lower surface of the leaf में प्रेजेंट है, जिसको माइक्रोस्कोप से देखा गया है, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना है। अब सेकेंड हम लोग देखेंगे कि प्लांट जो होता है ना वो photosynthesis के प्रोसेस के थ्रू किस तरह से वाटर को गेन करता है। आपने एयर को देखा स्टोमेटा के थ्रू गेन करता है, अब वाटर को ये कैसे गेन करता है? देखिए वाटर जो होता है ना, प्लांट जो है वो photosynthesis के प्रोसेस के थ्रू एब्जॉर्ब को तो करता है, लेकिन कहाँ से करता है, ये रूट से कर सकता है, ठीक है। मिट्टी के अंदर, मिट्टी में जैसे नमी होती है, पानी होती है, तो वहाँ से प्लांट अपने जड़ों के द्वारा क्या करता है, आ, वो जो है ऑस्मोसिस के प्रोसेस के थ्रू जो है वो उसको एब्जॉर्ब कर लेता है। अब यहाँ पर एक प्रोसेस आया ना ऑस्मोसिस, ठीक है, तो इसको ध्यान रखना है कि ये ऑस्मोसिस क्या होता है। देखिए जब वाटर या कोई भी लिक्विड जो है ना अपवर्ड डायरेक्शन में क्या होगा, ट्रांसपोर्ट होगा, तो वो ऑस्मोसिस प्रोसेस होता है। जैसे कि जैसे पुराने समय में आप जानते होंगे आप सभी लैंप, जो लैंप होता था, लालटेन वगैरह होता था ना, उसमें क्या होता है, उसकी जो बत्ती होती थी उसमें जो तेल ऊपर की ओर चढ़ता है वो ऑस्मोसिस प्रोसेस के ही द्वारा चढ़ता है। ठीक उसी तरह से प्लांट्स का जो रूट होता है यहाँ पर भी ऑस्मोसिस के प्रोसेस के थ्रू ही वाटर अपवर्ड डायरेक्शन में जाता है। लेकिन अब यहाँ पर भी डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेसल्स होते हैं, ठीक है। तो जैसे ह्यूमन बींग्स में होता है अलग-अलग वेसल्स होता है, ठीक है, तो उसी तरह से जो है प्लांट्स में भी क्या होता है, यहाँ पर अलग-अलग वेसल्स होता है। एक होता है xylem वेसल, ठीक है, तो xylem वेसल के द्वारा ही यहाँ पर प्लांट जो है क्या करते हैं, वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है। साथ ही साथ ये जो है photosynthesis के जो प्रोसेस है उसके द्वारा यहाँ पर ये लीव्स के द्वारा एटमॉस्फेयर से भी कई बार ये जो है वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं। अब यहाँ पर जो दो इंपॉर्टेंट रॉ मटेरियल है, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, तो ये प्लांट को एनर्जी बनाने के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जिसको हम लोग वो क्या बनाता है, जिसको हम लोग कार्बोहाइड्रेट बना लेता है ये कहते हैं, ग्लूकोज भी कहते हैं या स्टार्च आप बोल सकते हैं। लेकिन प्लांट्स को और भी कुछ रॉ मटेरियल की ज़रूरत होती है। अब और क्या-क्या रॉ मटेरियल होती है, जैसे नाइट्रोजन, फास्फोरस, आयरन, मैग्नीशियम, ठीक है, जैसे ह्यूमन बीइंग को ज़रूरत होती है, ठीक उसी प्रकार से प्लांट्स को भी ये कुछ और रॉ मटेरियल की ज़रूरत होती है। क्यों ज़रूरत होती है? ताकि ये अपनी बॉडी को बिल्डअप कर पाए, ठीक है। अब जैसे कि नाइट्रोजन गैस हो गया या फास्फोरस हो गया, ये आयरन हो गया, ये क्यों चाहिए, ठीक है, क्यों चाहिए? अब ये क्वेश्चन है, ये पूछा भी गया है आपके एक्सरसाइज में। तो प्लांट्स जो है ना वो प्रोटीन्स को बनाने के लिए इन सारे यहाँ पर जो भी गैसेस, नाइट्रोजन, फास्फोरस, जो भी मिनरल्स गैसेस हैं यहाँ पर, उसको वो यूज़ करता है ताकि वो क्या कर पाए, वो जो है प्रोटीन्स और अदर कंपाउंड्स को बना पाए अपने लिए, ठीक है। So you can say nitrogen an essential element used by plants to make proteins and other compounds. Okay, अब प्लांट्स को जो है नाइट्रोजन चाहिए, तो नाइट्रोजन वो कहाँ से लेगा, मिट्टी से लेगा। तो अब मिट्टी में जो है ना वो नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है इनऑर्गेनिक सॉल्ट के रूप में, जिसको हम लोग नाइट्रेट्स बोलते हैं। तो मिट्टी में नाइट्रोजन जो है वो इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स के रूप में प्रेजेंट होता है, जिसको नाइट्रोजन बोला जाता है। साथ ही साथ ये कई बार ऑर्गेनिक कंपाउंड के रूप में भी जो है प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। कई बार ये एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को भी लेते हैं। तो photosynthesis के प्रोसेस के लिए जो है यहाँ पर वाटर इंपॉर्टेंट है। अब देखिए यहाँ पर साइट ऑफ photosynthesis, अब यहाँ पर photosynthesis का प्रोसेस कहाँ पर होगा, आप इस फिगर को देखिए।
कुछ कुछ यहाँ पर आप देख सकते हैं, ऊपर में क्यूटिकल है, अपर एपिडर्मिस है, पैलिसेड लेयर, क्लोरोप्लास्ट है, ठीक है, स्पॉन्जी लेयर है। तो क्लोरोप्लास्ट जो होता है ना वो photosynthesis का साइट है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि photosynthesis का प्रोसेस कहाँ पर होता है तो आपको बताना है क्लोरोप्लास्ट में होता है। तो क्लोरोप्लास्ट क्या है, पौधों की पत्तियों का एक अंग है, ऑर्गेनली है, ठीक है, और इसमें जो है ना क्लोरोफिल कंटेन होता है, क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, जहाँ पर photosynthesis होता है। अब photosynthesis होने के लिए यहाँ पर क्या होता है कि एक तरह का सेल है जिसको हम लोग फोटोसिंथेटिक सेल बोलेंगे ग्रीन प्लांट्स में। आप दूसरे वर्ड्स में बोल सकते हैं कि photosynthesis का जो साइट होता है या the site of photosynthesis in a cell of leaf are chloroplast. तो जिस जगह पर photosynthesis होता है या जो साइट होता है photosynthesis का, वही क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट होता है। क्लोरोप्लास्ट को आप बहुत ही इजीली यहाँ पर आप लाइट माइक्रोस्कोप के द्वारा देख सकते हैं, ठीक है। In cross section of leaf chloroplast can be seen as numerous disc like organelle. तो आप फिगर में देखिए यहाँ पर एक डिस्क लाइक ऑर्गेनली है, ये क्लोरोप्लास्ट है, ठीक है। तो क्लोरोप्लास्ट इस तरह का आप देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर न्यूमरस डिस्क लाइक ऑर्गेनली होता है of the pal palisade tissue just below the upper epidermis. तो यहाँ पर डिफरेंट ऑर्गेनली है, इसको आप ध्यान से देखें और इसको आप कॉपी में ज़रूर बनाएं। देखिए तो अब आप स्ट्रक्चर में देखेंगे 24 में, तो आप क्या देख सकते हैं, मिडिल लेयर जो है लीफ का, तो ये जो मिली, जो मिडिल लेयर है वो क्या है, palisade layer and spongy layer. तो यहाँ पर आप देख लीजिए मिडिल लेयर क्या है, पैलिसेड लेयर है या फिर आप इसको स्पॉन्जी लेयर बोल सकते हैं। यहाँ पर क्या है, फोटोसिंथेटिक सेल है जिसको आप क्या बोल सकते हैं, मेसोफिल सेल बोल सकते हैं। यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि लीफ जो होता है उसका जो मिडिल लेयर होता है, उस मिडिल लेयर में वो पैलिसेड लेयर होता है या एक स्पॉन्जी लेयर होता है, और यहीं पर फोटोसिंथेटिक सेल होता है जिसको मेसोफिल बोलते हैं। और ये सेल जो होता है ना, यहाँ पर क्लोरोफिल ही प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब देखिए, अब एक फोटोसिंथेटिक सेल जो है या जिसको आप मेसोफिल सेल बोलें, वो ग्रीन लीफ जो होता है उसमें हंड्रेड से ज़्यादा टाइनी क्लोरोप्लास्ट होते हैं। अब आप देखिए यहाँ पर जो यहाँ पर डिस्क लाइक स्ट्रक्चर है, इसमें साइड साइड में देखिए बिंदी के तरह ये दिख रहा है, ये हंड्रेड्स मोर देन हंड्रेड जो है वो टाइनी पोर्स होता है पूरे पौधों की पत्तियों में, और हजारों जो है यहाँ पर क्या है, फोटोसिंथेटिक सेल होता है।
तो अब कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो photosynthesis के लिए इम्पोर्टेंट है। क्यों इम्पोर्टेंट है? ताकि एयर जो है वो photosynthesis के प्रोसेस के थ्रू यहाँ पर वो इंटर कर पाए, ठीक है, स्टोमेटा के थ्रू। और फिर क्या हो जाए, फिर यहाँ पर then diffuse into the mesophyll, ये धीरे धीरे क्या होता है, मेसोफिल सेल में डिफ्यूज हो जाता है। फिर ये क्लोरोप्लास्ट तक पहुँचता है। फिर वाटर जो है वो लीफ तक xylem वेसल के द्वारा पहुँचता है। तो xylem और फ्लोएम दो वेसल होता है ना, xylem वेसल जो है फूड को कैरी नहीं, xylem वेसल वाटर को कैरी करता है और फ्लोएम वेसल जो है वो फूड को कैरी करता है। तो xylem वेसल जो है वो पौधों की पत्तियों तक क्या करता है, पौधों की पत्तियों तक जो है वो वाटर को कैरी करता है, ठीक है। और जैसे ही वो मेसोफिल में पास करता है, जैसे ही वो मेसोफिल में इंटर करता है तो वहाँ पर डिफ्यूज़न हो जाता है। और डिफ्यूज़न होने से क्या होता है, यहाँ पर डिफ्यूज़न होने से जो है ऑक्सीजन भी बनती है, साथ ही साथ यहाँ पर एनर्जी ग्लूकोज भी बनती है। अब देखिए जो एक वैक्सी प्रोटेक्टिव लेयर है, ठीक है, इसको बोलते हैं क्यूटिकल। ऊपर में जो फिगर आप देखिए एक प्रोटेक्टिव लेयर है, इसको क्यूटिकल बोला जाता है, जो क्या करता है, लीफ से वाटर को लॉस होने से बचाता है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा जो है, ये पूरा का पूरा प्रोसेस था, ठीक है। किसका प्रोसेस था, ये पौधे की जो पत्तियाँ होती है ना, वो किस तरह से एयर को, कार्बन डाइऑक्साइड को लेता है, वाटर को लेता लेता है, ठीक है। उसके साथ ही इसका रॉ मटेरियल पर हम लोगों ने बात किया, photosynthesis पर बात किया हम लोगों ने, ठीक है। तो आगे हम लोग अब नेक्स्ट वीडियो में आगे के टॉपिक को कवर करेंगे। तो ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और आपको क्या ध्यान रखना है कि चूँकि अभी लॉकडाउन में आप बिल्कुल पढ़ाई नहीं कर रहे होंगे, तो थोड़ा सा जो है आप वीडियोस वगैरह ज़रूर देखा करें, ठीक है, क्योंकि आज न कल कभी तो स्कूल खुलनी ही है, और जब स्कूल खुलेगी तो अगर आप पहले से प्रिपेयर्ड होंगे तो चैप्टर आपको समझना बहुत ही आसान होगा आपके लिए। इसलिए अभी समय का सदुपयोग कर लीजिए। Okay, thanks.